हेलो रेंड वेल्कम गाईस दोस्तों बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूस अभी अभी निकल कर आ रही है कि जो अशोग एलो जी की कुरसी है उन पर उसके दिक्कत अब उनकी जगा बैठाया जा सकता है सचीन पाइलेट को ऐसी कुछ न्यूस अभी अभी सामने आ रही है जैस आ रही है तो उसको देखते हैं वो कुछ ऐसे नियम लिए जा रहे हैं बहुत बड़े वो शुरू से लेके लास्त तक इस वीडियो को देखने पर आपको पता चल जाएंगा तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं खत्रे में अशोग गहलोत की कुरसी सचीन पाइलेट को मुख्य मंतरी बनाए जाने की मांग हुई तेज तो दोस्तों एक पूरी नियूस दिखाऊंगा उससे पहले आपसे प्यार बड़ी निवेदिन वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलें तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं स् सारी जो सीटे थी वो हमारी भाजपा की सरकार ले जा चुकी है और दोस्तों इसकी पूरी नियूस आपको दिखा देता हूँ मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक कॉंग्रेस अद्धिक्ष राहूल गांदी मुख्य मंतरी अशोग हैलोत के पुत्र महों के कारन नाराज बता के जानकर बताते हुए पिछले साल विदान सभा चुनाओ के बाद राहूल गांदी सचिन पाइलेट को जो राजस्तान का मुख्य मंतरी बनाना चाहते थे लेकिन पार्टी के बड़े नेताओं ने राहूल पर अशोग हैलोत को मुख्य मंतरी बनाने का दबाव डाला और गहलोत के मुख्य मंतरी बनाए जाने के पीछे लोकसभा चुनाओं का हवाला देते हुए कहा नेताओं के अनुभाव का लाव पार्टी को मिलेगा लिए जब नतीजे आये तो सब कुछ उल्टा हो गया ऐसे में राहूल अब अशोग गहलोत समेत पार्टी के बड़े नेत वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सुब्सक्राइब करना मत बूलना तो मिलते हैं फिर कुछ ऐसी इंटरस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिंद वन देमाँ